चे को बड़ा पुला और साथ सितंबर को मनाए जाने वाले ताना पूले के लिए बाजार पूरी तरह से तया है। पूला मेला नहीं होने का आधिस चारी किया। वैसे ही काट की नंदी का व्यवसार करने वाले व्यापारियों में निराश अचा गई। पिछले वर्ष की तरह इस वर्ष भी पूली के त्योहार पर पानी फिर गया। ताना पूली में शहर में कई स्तानों पर बड़े- पर व्यापार होता है। पिछले बार की तुल्ला में जहा काट की नंती 10-15 प्रतिशत मैंके वह हैं। वही बैस सजाने वाली सामक रिपी 20-30 प्रतिशत पड़ गई है। साल में थोड़ा विक रहा है। जादा से जादा विक्री जो हो रही है। चोटे की गया साल तो छोटा ही माल बेका पूरा बड़ा माल नहीं बिख सका जादा और इस साल भी चोटा ही माल बेकेगा। अब अभी यह जैसा बहल है हमारा यह काफी अच्छा है तो यह अभी 7,000 उपर रेंज रखे थे लेकिन इसका डिमांड मार्किड में लोग इसका पाईजर के उपर नहीं देवाल है। तो इसको हमने साड़े पाच में बेज दिए। अब क्या दा रहेंगे रखे तो कोई फाइदा है नहीं महिनत से जब 6 महिने लगे इसको बनाने को। तो इस वज़े से उसको अभी रखने से अच्छा तो बेच नहीं है क्योंकि अभी लॉक्ड़न में लोग के पास भी पैसा नहीं है और सब डिमांड बहुत बड़ी पॉला तुटने के बाद बच्चे अपनी छोटे छोटे नंदी लेकर आसपास के घर घर में जाते हैं। बच्चों ने इसकी तयारी शुरू करती हैं। जो लोग नया नंदी नहीं खरीद रहें में अपनी पुरानी नंदी को निकाल कर उसकी साफ सफाय के साथ रंग रोक पॉला एक ऐसा त्योहार है जिसमें किसान बैल की पूजा करता है। बैलों को सजाने के लिए उप्योग होने वाली सामक्री में चोरंग, मठाडी, कासरा, खोटर, बाला, येसन और मोर्की महंगी होने के बाद भी किसान उत्वारा इसकी खरीदी की चारी है। पारंपारी